Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम Exercise 8.6 का क्वेश्चन नंबर 33 से स्टार्ट करेंगे। देखिए क्या कहता है क्वेश्चन में, find the shortest distance between the line, line क्या गिवन है भाई अपने को, x minus y plus one is equal to zero and the curve y square is equal to x। हमने ये जो कर्व है y square is equal to x और ये जो लाइन गिवन है इनके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है। अब यहाँ पे बात करें तो देखो ये किसकी कर्व है, एक पैराबोलिक कर्व है ना, ये ये क्या है, एक पैराबोलिक कर्व है। अपने को मान लिया ये एक पैराबोलिक कर्व है, ये कैसी भी है भाई, है पैराबोलिक, ठीक है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है हमने। यहाँ पे ये पैराबोलिक कर्व है मान लिया, और इसके और लाइन के बीच में हमने क्या करना है, डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। अब लाइन क्या है, x minus y plus one is equal to zero. तो देखो आपने क्या करना है, ये पैराबोला की लाइन है, कर्व है, y square is equal to x की ये कर्व मैंने ड्रॉ की है, ठीक है। अब यहां पे आपने क्या करना है, पैराबोला पे कोई भी पॉइंट लेट कर लेने हैं जिसकी डिस्टेंस क्या हो, शॉर्ट, शॉर्टेस्ट हो। मान लिया यहाँ पे पी पॉइंट मैं लेट कर लेता हूं, क्या कर लेता हूं, पी पॉइंट लेट, ठीक है। इसके पॉइंट हैं एस और टी मान लेता हूं मैं, और ये इस लाइन से शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पे है, ठीक है। तो यहां पे हम बात करें तो हम पहले पढ़ के आए हैं प्लस वन में, अगर आप किसी पॉइंट से पहले बेसिक समझें, किसी पॉइंट से मान लो आपने किसी भी पॉइंट से x one y one point से अगर आपको डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, ठीक है, किसी लाइन पे, और लाइन है अपनी a x plus b y plus c is equal to zero, तो आपने डिस्टेंस कैसे फाइंड आउट की थी, ये मान लिया ये ए है और ये मान लिया बी है, ठीक है। तो distance of A B, distance of A B आपने कैसे फाइंड आउट की थी भाई वहां पे, इज इक्वल टू, यहाँ पे आपने ये जो दिख रहा है a x plus b y plus c का मोड, मोड क्यों, क्योंकि डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव में नहीं होती, अपॉन इसके जो x का कोफिशिएंट है उसका स्क्वायर प्लस y का कोफिशिएंट है उसका स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे डिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करेंगे, अगर इस पॉइंट से करनी है तो आपने क्या करना है, ये x है ना, ये x1 से रिप्लेस कर देना है और y को y1 से, यानी कि ये पॉइंट x1 y1 को x और y की जगह आपने रख देना है, ये क्या होगी, डिस्टेंस होगी ए बी की, ठीक है। तो सेम बात यहां पे हमने फॉलो करनी है। मैंने पॉइंट P ले लिया है पैराबोला पे, लेट कर लेंगे हम, let let P S comma T be any point, any point on parabola, किस पे है, पैराबोला पे है ये भाई, ठीक है, पैराबोलिक कर्व पे है, क्लियर। तो पैराबोलिक कर्व पे है तो इसका भी यूज लेंगे हम, ठीक है। अब यहां से अगर हम बात करें तो पैराबोला पे है तो लिख ही लेते हैं हम, पैराबोला पे ये अगर पॉइंट है तो इसको क्या करेगा, ये सेटिस्फाई करेगा। देयरफॉर, देयरफॉर आप क्या लिख सकते हैं, y square is equal to x है ना, तो y का काम यहाँ t कर रहा है, तो यानी कि मैं लिख सकता हूं t square is equal to क्या है अपना x, x का मतलब यहाँ s है भाई, t square is equal to s हो गया, y square is equal to s, y का काम कौन कर रहा है, t कर रहा है ना, तो t square is equal to s, s। अगर ये P S T point parabola पे है तो इस कर्व को क्या करेंगे, पैराबोलिक कर्व को सेटिस्फाई करेंगे, वही मैंने किया है, ठीक है। अब बात हम आगे की करते हैं, तो इसने बोला है कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस चाहिए अपने को लाइन के बीच की और इसके बीच की। अब मान लो मैंने ये P पॉइंट मान लिया, ये Q पॉइंट मान लूं, तो distance, distance of P Q, of P Q is equal to, अगर मैं बात करूं डिस्टेंस की तो डिस्टेंस पी क्यू की क्या हो जाएगी, P पॉइंट से, P पॉइंट से निकाल रहे हैं ना हम इस लाइन पे, इस लाइन, लाइन पे, तो हमने आपको क्या बताया, हमने आपको क्या बताया, मोड ऑफ क्या करेंगे आप, ये जो पॉइंट है ना एस और टी कहां रख देंगे, एक्स और वाई की जगह रख देंगे, यानी कि यहां हम लिखेंगे s minus t plus one upon, upon under root of, under root of क्या करेंगे इसका, यहां पे ए का स्क्वायर, देखो मैंने लिखा है ना ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, यानी इनके कोएफिशिएंट जो है, तो यहाँ क्या है वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर, क्लियर भाई। तो यहां पे अगर हम देखें तो ये क्या चल रहा है अपना s minus t plus one mod upon, ये वन का स्क्वायर वन आएगा भाई, प्लस का ही आएगा, और वन का स्क्वायर यहां से कितना आ जाएगा रूट टू, क्लियर है। अब यहां पे देखिए हमने इस डिस्टेंस को क्या करना है, शॉर्टेस्ट करना है, मतलब मिनिमम चाहिए अपने को डिस्टेंस, ठीक है, क्या चाहिए, लिस्ट चाहिए, कम से कम चाहिए, मिनिमम करना है। तो यहां पे बात करें तो हमें अब इसको आगे प्रोसीड करेंगे ना हम, लेकिन एक वेरिएबल में बनाना पड़ेगा। यहां एस और टी दोनों वेरिएबल हैं भाई, हमें कोई कहेगा भाई शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इसकी ये जो लाइन है इसकी यहां से है, कोई कहेगा नहीं थोड़ी सी इधर से है, कोई कहेगा नहीं यहां से है, तो ये जो है दोनों वेरिएबल है एस और टी, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको एक ही वेरिएबल में बनाना पड़ेगा, और जिस वेरिएबल में हम इसको बनाएंगे उसके रिस्पेक्ट में ही हम इसको आगे प्रोसीड करेंगे। तो यहां पे देखो, तो मैंने पहले ही क्या कर लिया भाई, ये point P S T point parabola पे लाई कर रहा था तो इसको सेटिस्फाई करेगा, तो t square is equal to s, यानी कि s is equal to t square मैं लिख सकता हूं ना, इसमें s की वैल्यू मैं टी स्क्वायर लिख सकता हूं कि नहीं, टी स्क्वायर माइनस एस को टी स्क्वायर से रिप्लेस कर दिया मैंने, टी यहां टी है ही, प्लस वन अपॉन रूट टू। क्लियर भाई? ये मोड आप हटा सकते हैं, बस ये मोड इसलिए लगा है कि डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव में नहीं होती है। क्लियर? अब ये देखो तो ये पूरा किसमें बन गया अपना, एक ही वेरिएबल t में बन गया। अब इसको हम t के रिस्पेक्ट में क्या कर देंगे, डिफरेंशिएट कर देंगे। तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, इसको मैं, अ, डिस्टेंस ऑफ पी क्यू को ब्रैकेट लगा के एस डी से डिनोट कर लेता हूं। मतलब ये डिस्टेंस ऑफ पी क्यू को किससे डिनोट कर रहे हैं, एस डी से। तो अब एस डी को, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को हम टी के रिस्पेक्ट में क्या कर देंगे, differentiate, D T is equal to, तो ये वन बाई रूट टू तो रहेगा। अब इसको डिफरेंशिएट करें टी के रिस्पेक्ट में तो ये टू टी माइनस टी का हो गया वन और वन का हो जाएगा जीरो। क्लियर भाई? अब फॉर Maxima और Minima के लिए, फॉर Maxima, Maxima और Minima के लिए अगर हम बात करें तो D S D by D T क्या करेंगे, जीरो के इक्वल रखेंगे। तो रखो भाई इसको जीरो के इक्वल, यहां से one by root two, root two into two T minus one is equal to zero. तो ये one by root two zero पे उधर जाके ये तो जीरो, कहानी खत्म। तो यहां से two T minus one is equal to zero लिख सकते हैं। देखो मैं यहां लिखता हूं, यहां से क्या आया, two T minus one is equal to zero. तो टी की वैल्यू क्या आ जाएगी यहां से वन बाई टू। टी की वैल्यू क्या आ गई अपनी वन बाई टू, और टी आ गया तो एस भी आ गया। देयरफॉर एस क्या आ गया अपना, एस की अगर हम बात कर लें तो क्या आ गया अपना वन बाई टू है ना, तो वन बाई टू का स्क्वायर यानी कि वन बाई फोर आ गया। कितना आ गया, वन बाई फोर। अब हमें करना क्या है, हमें ये देखना है कि अगर टी वन बाई टू और एस वन बाई फोर है, मतलब ये है, तो क्या ये डिस्टेंस जो है वो शॉर्टेस्ट है या नहीं है। तो इसको दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे, जैसा हम हर क्वेश्चन में किया है हमने, इसको दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे आप, D square S D, S D by D T square, इसको दोबारा डिफरेंशिएट करें तो देखो एक बार डिफरेंशिएट करें तो ये आ, आ गया था ना। अब इसको दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे तो इसको थोड़ा सा अगर और आप इसको एक स्टेप दे दें, यहाँ पे इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो ऊपर रूट टू टी आ जाएगा। देखो रूट टू है या टू है तो रूट टू बचेगा ऊपर टी, और इसको करेंगे तो minus one by root two आएगा। तो यहां अब इसको दोबारा डिफरेंशिएट करने में अपने को आसानी रहेगी। आ, आसानी से मतलब ये है कि यहाँ पे रूट टू टी का क्या हो जाना है, रूट टू आएगा। क्या आएगा, टी के रिस्पेक्ट में दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे तो रूट टू आएगा, है ना। और यहाँ पे इसका जीरो हो जाना है क्योंकि कांस्टेंट। अब हम यहाँ देख रहे हैं, यहाँ टी कुछ रखने की जरूरत ही नहीं पड़ती पड़ी। अगर टी रखने की जरूरत पड़ती तो हम टी को वन बाई टू पुट करके देखते कि फाइनली ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है। लेकिन यहाँ टी बचा ही नहीं है इसमें, तो हम क्या करेंगे, ये हमें क्लियरली दिख रहा है कि ये पॉजिटिव है, ग्रेटर देन जीरो लिखेंगे। आप पॉजिटिव भी लिख सकते हैं, और पॉजिटिव है इसका मतलब पॉइंट ऑफ क्या हुआ भाई अपना, पॉइंट ऑफ Minima हुआ। और क्या मिनिमम हुआ, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस मिनिमम हुई। तो आप लिखेंगे यहां पे therefore shortest distance, shortest distance जो है, डिस्टेंस is minimum, minimum, ठीक है। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या हुई, मिनिमम हुई, या आप बोले डिस्टेंस इज मिनिमम, ठीक है। डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस इज मिनिमम। आप इसको खाली डिस्टेंस से भी लिख सकते थे अगर आप आ, ये बोले तो, ठीक है। हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस चाहिए ना, आपने एसडी से निकाला तो कोई दिक्कत नहीं है, आप शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इज मिनिमम कब, व्हेन, व्हेन कब होगी ये, जब t की वैल्यू अपनी कितनी होगी वन बाई टू एंड s की वैल्यू कितनी होगी वन बाई फोर होगी। यानी कि अगर हम बात करें कि p जो है अपना ये होगा ना कितना one by four comma one by two, तब ये मिनिमम डिस्टेंस आएगी इसकी, ठीक है। वो क्या होगी, मिनिमम डिस्टेंस का मतलब शॉर्टेस्ट आ जाएगी ना, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। क्लियर भाई। अब बात करें हम, देखो मैं इसको मिटा देता हूं, ये आप पढ़ के आ रहे हैं और इसको आप नोट डाउन कर लेंगे ये फिगर और ये सब चीज। और अभी हमने निकालना क्या है, हमने तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बतानी है ना, तो therefore shortest distance, therefore shortest distance की अगर हम बात कर लें is equal to shortest distance जो है वो क्या हो जाएगी, <clears throat> वो क्या आएगी अपनी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। देखो कहां लिखा है हमने, ये लिखा है ना भाई, ये लिख रखा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यही होगी। तो आप ये ले सकते हैं और ये ले तो ये भी ले सकते हैं भाई, ये एक ही वेरिएबल में बन गया है, इसमें रखेंगे तो इसमें रखेंगे तो एस और टी दोनों की वैल्यू देनी पड़ेगी, आपकी मर्जी, आप कोई भी रख लेंगे। मान लो ये रखते हो तो क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड ऑफ एस है ना, एस, एस का मतलब वन बाई फोर, फिर माइनस टी, टी का मतलब कितना वन बाई टू प्लस वन, और अपॉन में क्या चल रहा है रूट टू, क्या चल रहा है रूट टू। क्लियर। अब इसको करें सोल्व तो यहां से कितना आ जाएगा भाई अपना, ये वन बाई फोर, भाई ये वन बाई फोर यहाँ पे प्लस का वन बाई टू बच गया और नीचे चल रहा है रूट टू, तो इसका एलसीएम इसको करेंगे तो कितना आएगा अपना थ्री बाई फोर, कितना आएगा थ्री बाई फोर, ठीक है। कितना आ जाएगा यहां से three by four, four LCM लेंगे ना आप, फोर एलसीएम लेंगे तो वन प्लस यहां से टू आएगा तो थ्री बाई फोर आएगा ये, तो थ्री बाई फोर और नीचे है रूट टू, और ज्यादा करें तो हम क्या कर दें रूट टू से मल्टीप्लाई रूट टू से डिवाइड कर दो, आप यहां भी छोड़ सकते हैं और रूट टू से मल्टीप्लाई रूट टू से डिवाइड करना चाहें तो ये भी कर सकते हैं। अब क्या होगा भैया, ऊपर ये बन गया थ्री रूट टू और नीचे क्या बन गया एट, ठीक है। तो ये हो गई उसकी डिस्टेंस, यही हमने बताना था, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमने फाइंड आउट करनी थी, तो हमने ये three root two by eight आ गई है, ठीक है। ये था आपका थर्टी थ्री, आप नोट डाउन कर लेंगे स्टूडेंट्स। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखे भाई, An Apache helicopter of enemy is flying along the path given by y is equal to x square plus seven. कहता है अपाचे helicopter है, किनका है भाई? एनिमीज का है, है ना, मतलब दुश्मनों का है। वो उड़ रहा है, किस पाथ के अलोंग उड़ रहा है वो, ये इक्वेशन दे रखी है y is equal to x square plus seven. तो इस इक्वेशन को देख के हमें पता चल रहा है कि ये क्या है, एक पैराबोलिक कर्व है, पैराबोलिक कर्व है, है ना। तो आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है कि कैसा पैराबोला है कैसा नहीं है। वैसे ये अपवर्ड पैराबोला बनेगा जिसका वर्टेक्स जो है वो क्या आने वाला है, जीरो सेवन आएगा। आप बट इसको कोई दिक्कत नहीं है, आपने कैसा भी पैराबोला आपने बना लेना है, बना लिया। आगे देखिए, फाइंड द नियरेस्ट डिस्टेंस, हमें क्या करना है, नियरेस्ट डिस्टेंस बतानी है, फाइंड आउट करनी है from where a soldier placed at three seven can shoot down the helicopter. कहता है कि आप वो नजदीकी डिस्टेंस बताएं जहां से एक सोल्जर जो कहां खड़ा है भाई, थ्री सेवन पे खड़ा है, कहां खड़ा है, थ्री सेवन पे खड़ा है कोई सोल्जर, वो क्या कर दे, can shoot down the helicopter. Helicopter को जो इस पाथ के अलोंग उड़ रहा है, ये क्या है भाई, y is equal to x square plus seven, इस पाथ के ये जो कर्व है इसके अलोंग उड़ रहा है, उसको क्या कर दे, शूट कर दे। अब यहां पे बात करें तो भाई उसकी मिनिमम डिस्टेंस जो है, अगर हम मान लेते हैं कि ये इसकी मिनिमम डिस्टेंस है, ठीक है, तो इसका पॉइंट अगर मैं मान लूं, जैसे पीछे क्वेश्चन में मानना, तो ये मान लिया एस है और ये टी है, आप कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है। और ये मान लिया थ्री सेवन पे, ये क्यू नाम के पॉइंट पे ये बंदा खड़ा है, थ्री, इसने बोला ना कि सोल्जर खड़ा है थ्री सेवन पे, ठीक है, तो ये नजदीकी दूरी है जिसपे वो जब helicopter इस पाथ के अलोंग आएगा तो वो उसको शूट कर देगा। क्लियर। तो यहां पे बात करें तो हमने क्या मान लिया है, लेट पी जो है, पी के पॉइंट क्या है, S T be the, be the nearest distance, nearest, nearest distance from, from where a soldier, soldier placed at, at, इसको मैं क्यू नाम दे देता हूं, क्यू, और क्यू के पॉइंट लिख देता हूं three seven, can shoot down the helicopter, shoot down the helicopter, ठीक है भाई। अब कॉप्टर, अब यहां पे बात करें तो देखो ये अगर ये, अ, P जो पॉइंट है ये किस पे लाई कर रहा है, इस पे कर रहा है ना, ठीक है, तो इसकी इक्वेशन को क्या करेगा, ये सेटिस्फाई करेगा, वही पीछे वाले क्वेश्चन की तरह। अब बात करें अगर पी क्यू डिस्टेंस की, तो डिस्टेंस ऑफ पी क्यू की अगर आप बात करें, distance of P Q, distance of P Q is equal to, P Q is equal to क्या होगा डिस्टेंस, अंडर रूट ऑफ दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस कैसे निकालते हैं हम, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, उसका अंडर रूट, तो यही है एस माइनस थ्री का whole square plus T minus seven का होल स्क्वायर और इसका अंडर रूट कर दिया भाई। अब यहां पे बात करें तो देखो पी क्यू जो है, P Q distance of P Q यानी पी क्यू लिख लिया मैंने इसको, ठीक है। ये जो है अब यहां पे देखिए तो एस और टी दो वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल है ना, तो हमें तो एक वेरिएबल में बनाना है इसको, तो एक वेरिएबल में बनाना है तो चलो पहले एक वेरिएबल में बना लेते हैं। तो हमें ये पता है कि ये जो P पॉइंट है ना एस टी, जो मैंने पॉइंट लिए हैं इसके P के, वो कहां लाई कर रहा है, इस पैराबोलिक कर्व पे लाई कर रहा है, तो इसको सेटिस्फाई भी करेगा। आप लिखेंगे since, since P S T point, point lie on, lie on the curve, lie on the curve, curve पे लाई कर रहा है, कर्व पे लाई कर रहा है तो क्या होगा, देयरफॉर, देयरफॉर कर्व को सेटिस्फाई करेगा तो y इज इक्वल टू है ना, तो y का मतलब यहाँ t इज इक्वल टू क्या हुआ, x स्क्वायर प्लस सेवन है, तो x का काम s करेगा, s से रिप्लेस कर देंगे, s स्क्वायर प्लस सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पे देखिए तो t की वैल्यू आ गई s के रूप में। हम, हमें क्या करना है, ये जो पी क्यू है ना डिस्टेंस, इसको क्या करना है, हमें मिनिमम करना है, नियरेस्ट डिस्टेंस मतलब कम से कम करना है, मिनिमम करना है। तो हमें यहाँ दो वेरिएबल थे, अगर मैं t की वैल्यू s के रूप में दे दूं यहाँ पे, तो ये पूरा s में बढ़ जाएगा ना, एक ही वेरिएबल में बढ़ जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे therefore, therefore P Q is equal to under root of S minus three का होल स्क्वायर, एस माइनस थ्री का whole square plus T minus seven, T का मतलब एस स्क्वायर प्लस सेवन, ये तो टी की वैल्यू रख दी मैंने, और माइनस सेवन यहां है, इस सारे का होल स्क्वायर, सेवन से सेवन कट गया भाई, क्लियर है। यहां पे देखें हम तो पूरी इक्वेशन एस में बन गई ना। अब ये क्या बन गया अपना, under root of S minus three का होल स्क्वायर प्लस एस की पावर दो, ये रीर इसकी होल स्क्वायर है तो ये फोर बन गया भाई पी क्यू। और ऐसी सिचुएशन आती है, अब एक वेरिएबल में तो बन गया, ठीक है, अब ऐसी सिचुएशन आती है तो मैंने कई बार आपको बताया है कि अंडर रूट को हटाने के लिए हम स्क्वायरिंग बोथ साइड कर लेंगे। तो यहाँ पे पी क्यू का square is equal to S minus three का होल स्क्वायर प्लस एस की पावर फोर, ठीक है। इसका अंडर रूट हट गया, इधर स्क्वायर लग गया। अब इसको एस के रिस्पेक्ट में हम डिफरेंशिएट करेंगे, है ना, किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, एस में बनाया तो एस में, एस के रिस्पेक्ट में करेंगे, और टी में बना लेते तो टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते, ठीक है भाई। तो यहाँ पे ये जो दिख रहा है ना, ये ये आप ये माने कि आ, कुछ भी मान ले, आप इसको डी से डिनोट कर सकते हैं, डी से, लेट डी, डी मतलब डिस्टेंस, ठीक है, आप लेट कर सकते हैं डी इज इक्वल टू ये है, ठीक है। इसको ऐसा कैसा रखना चाहे तो ऐसा कैसा भी रख सकते हैं आप। अब मान लो मैंने इसको डी मान लिया है, तो डी, डी अपॉन डी का मतलब डिस्टेंस से रिप्रेजेंट किया है मैंने इसको, तो डी मान लिया। किसके रिस्पेक्ट में, एस के रिस्पेक्ट में। करो इसको डिफरेंशिएट, तो यहां पहले पावर का तो टू एस माइनस थ्री, यहां पावर वन, अंदर का करेंगे तो एस का वन और थ्री का जीरो, तो इन टू वन आएगा, वो लिखने की जरूरत नहीं है। प्लस यहां से क्या जाएगा, फोर एस क्यूब आ जाएगा, ठीक है। अब फॉर Maxima और Minima के लिए क्या करेंगे हम, इसको जीरो के इक्वल रखेंगे, यहां पे कर देते हैं। अब हम इसको देखें, आप क्या लिखेंगे, फॉर Maxima और Minima के लिए, Minima के लिए क्या करें भाई, d d upon d S को जीरो के इक्वल रखेंगे, तो रखो twice of S minus three plus four S cube is equal to zero रखें। अब करो इसको सोल्व, जब इसको सोल्व करें तो मल्टीप्लाई कर लें इसको, ठीक है। तो ये two S minus six plus four S cube is equal to zero, two से डिवाइड कर दें भाई, क्या कर दें, टू से डिवाइड, तो ये क्या बन गया, S minus three plus two S cube is equal to zero. तो इसको आगे पीछे लिख लें हम, इसको आगे लिख लेता हूं, ये एस प्लस का है माइनस का three is equal to zero. अब यहां से देखें तो अब ये क्यूबिक फॉर्म आ गई है ना, क्वाड्रेटिक नहीं है कि आप इसको सिंपली देख लें। अब हम क्या करेंगे, हमें hit and trial method use करेंगे, मतलब एस की वो वैल्यू रखेंगे जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे, ठीक है। तो रख रख के देखें हम क्या सेटिस्फाई कर रहा है। तो एस को अगर हम वन रखते हैं तो देखो यहां से दो बना और यहां से एक दो और एक तीन, थ्री माइनस थ्री जीरो, यानी कि s is equal to one ने इसको क्या कर दिया, सेटिस्फाई कर दिया, ठीक है। तो s is equal to one जो है वो क्या हो गया, इसका रूट हो गया ना, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं कि s minus one, s is equal to one क्या हुआ, रूट हुआ, तो s माइनस वन जो है इसका फैक्टर हो गया ना, इसका क्या हो गया, फैक्टर। तो s माइनस वन इसका फैक्टर हो गया, तो s माइनस वन से अब इसको क्या करेंगे हम, डिवाइड करेंगे। क्या करना है अब, डिवाइड, तो पूरा पूरा डिवाइड जाएगा क्योंकि ये इसका फैक्टर है, है ना। S is equal to one, one ने इसको सेटिस्फाई किया तो ये s माइनस वन इसका फैक्टर है, तो इसको पूरा पूरा डिवाइड जाएगा। करो भाई, तो ये क्या हो जाएगा, ये टू और किस पे जाएगा, टू एस स्क्वायर पे जाएगा। तो यहाँ से टू एस क्यूब बन गया, यहाँ से माइनस का टू एस स्क्वायर आया, तो यहाँ लिख देता हूं पीछे टू एस स्क्वायर। अब ये यहाँ पे माइनस, ये प्लस, ये कट गया, इसको आगे लिख लो टू एस स्क्वायर प्लस का, यहां से एस उतार लेंगे प्लस का और माइनस थ्री। अब किस पे जाएगा ये प्लस, ये टू एस पे जाएगा। तो अब करें तो यहां से टू एस स्क्वायर आ जाएगा और माइनस का टू एस आएगा, माइनस का टू एस आएगा। अब करें माइनस, ये प्लस, ये कट गया, तो दो और एक तीन, थ्री एस माइनस थ्री। अब कितने पे चला जाएगा, थ्री पे। कितने पे चला जाएगा, थ्री पे। तो प्लस थ्री पे गया, थ्री एस माइनस थ्री, और ये क्या हो जाएगा, माइनस, ये प्लस, ये कट गए, ये भी कट गए, जीरो। हमने बोला था ना कि ये इसका फैक्टर हो गया, तो इसका मतलब पूरा पूरा डिवाइड जाएगा, तो यही आया ना इसका। तो यहाँ पे ये जो इक्वेशन लिखी है इसको मैं क्या ना क्या लिख सकता हूं, देखो अगर हम इसकी बात करें तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, अब इस, ये यहां से कर रहे हैं भाई आगे इसको प्रोसीड, ठीक है। और ये जो मैंने डिवाइड किया है ना, ये भी आपने पेज के साइड में ही करना है, ठीक है। आप लाइन ड्रॉ करके साइड में करके दिखाएंगे, ऐसा नहीं इसको रफली में करें। अब यहाँ पे इसको आगे करें तो इसके आगे क्या लिख सकते हैं, इसको मैं s माइनस वन लिख सकता हूं into two S square plus two S plus three is equal to zero, is equal to zero. यही तो चल रहा था ना, देखो इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो यहां से या तो ये zero, S minus one is equal to zero, या फिर two S square plus two S plus three is equal to zero. तो यहां से देखो जब आप वैल्यू निकालेंगे यहां से एस की वैल्यू, तो यहां से तो वन आ गई, और यहां से जब आप एस की वैल्यू निकालेंगे ना तो आपके रियल रूट नहीं आएंगे। कैसे नहीं आएंगे रियल रूट? आप यहां से क्या कर लेंगे, डी की वैल्यू निकाल लें, तो यहाँ पे ए क्या है भाई टू, बी क्या है, बी की वैल्यू भी टू और सी कितना है थ्री। तो डी जब आप निकालते हो, डी का मतलब डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है, डी से पता चल जाता है कि अपनी वैल्यू जो है नेगेटिव में आएगी तो भाई रियल रूट नहीं होंगे, और पॉजिटिव में है तो उसके रियल रूट एग्जिस्ट करेंगे, है ना। तो यहाँ पे बात करें तो डी क्या होता है, B square minus four A C होता है भाई, तो रख दो वैल्यू, बी की वैल्यू कितनी है दो, तो ये चार माइनस फोर ए सी यानी कि टू इंटू थ्री, तो ये कितना आया अपना देखो चार, चार दूनी आठ और आठ तीन चौबीस, यानी कि माइनस का बीस आया। कितना आया, माइनस का बीस, और माइनस का बीस आया इसका मतलब no real root, no real root. तो यहां पे यानी कि इधर का तो मामला ही खत्म हो गया, तो ये इधर से जो जीरो बना था यहां से डिस्क्रिमिनेंट जो है नेगेटिव आ गया, तो इसका रियल रूट नहीं है, इसकी तो कहानी खत्म। तो यानी कि वैल्यू क्या आ गई आपकी, s इज इक्वल टू क्या आ गया, therefore s is equal to यहां से क्या आया वन, कितना आया वन। तो s अगर आपका वन आ गया तो t आप निकाल सकते हैं यहां से देखो, तो therefore, therefore t is equal to क्या आ जाएगा, t s square plus seven, S square plus seven यानी कि एट आ जाएगा, ठीक है। वन का स्क्वायर करेंगे वन और सेवन एट आ गया, एस की वैल्यू आ गई और टी की वैल्यू आ गई। अब हमने करना क्या है, हमने ये जो डिस्टेंस आपने निकाली है ना, ये ये इसको मुझे मिनिमम भी तो शो करना है, तो मिनिमम शो करना है तो एस वन और टी एट पे हम इसको चेक करेंगे डी, तो दोबारा डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं हम इसको सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से दोबारा डिफ्रेंशिएट करें और देखेंगे कि ये इस पे s is equal to one पे और इन पे ये पॉजिटिव आता है या नेगेटिव आता है, ठीक है। वही डिसाइड करेगा कि ये डिस्टेंस जो आपने निकाली, ये जो टाइम ये निकले हैं ना एस और टी, वो इस डिस्टेंस को मिनिमम आएगी या नहीं आएगी, ठीक है। आप यहां तक नोट डाउन कर लेंगे, उसके बाद हम इसको आगे प्रोसीड करते हैं स्टूडेंट्स। अब आगे देखते हैं भाई, एस की वैल्यू वन और टी की एट आ गई थी ना, ठीक है। ये टर्म मैंने कुछ लिख ली है इसमें, इसमें छोड़ लिया है, ठीक है। बाकी आपने नोट पूरा कर लिया होगा। आ, मैंने ये इसलिए छोड़ लिया है क्योंकि अब इसे मुझे दोबारा डिफ्रेंशिएट करना है, है ना, और डिस्टेंस भी फाइंड आउट करनी है फाइनली। तो वो डिस्टेंस ऑफ पी क्यू जो यहाँ आया था वो मैंने यहाँ लिख लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं, कुछ भी नया नहीं है इसमें। अब यहाँ पे बात करें तो दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे इसके बाद में, इससे आगे करेंगे आप इसको दोबारा differentiate, d square d upon d s square is equal to, तो करेंगे दोबारा डिफ्रेंशिएट। तो ये देखो ये है ना एक बार डिफ्रेंशिएशन, तो आप इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिखें तो यहाँ पे टू एस आप लिखें चाहे ना लिखें, यहां से क्या आएगा भाई टू एस माइनस का सिक्स आएगा ना, तो टू एस का डिफरेंशिएशन फिर से कर रहे हैं एस के रिस्पेक्ट में, तो टू आ जाएगा, ठीक है, टू एस का टू आ जाएगा, और यहां से माइनस का सिक्स आएगा, वो एस के रिस्पेक्ट में दोबारा करेंगे तो क्या हो जाएगा, उसका कॉन्स्टेंट का जीरो हो जाएगा। यहां से plus plus twelve x square आ जाएगा, फोर इंटू थ्री, और एस पावर कितनी बच गई, दो बच गई, एक कम करेंगे तो। अब मुझे d square d upon d s square कब चाहिए, जब एस की वैल्यू कितनी हो, वन हो तो। हम चेक कर रहे हैं two plus twelve into one का स्क्वायर, तो यहां से वैल्यू कितनी आ गई है फोर्टीन, जो कि पॉजिटिव है, और पॉजिटिव है इसका मतलब ये डिस्टेंस जो है वो क्या हुई आपकी मिनिमम हुई। देयरफॉर आप लिखेंगे यहां पे देयरफॉर डिस्टेंस जो है, distance distance will be minimum, will be will be minimum, minimum कब होगी, इफ इफ जो P जो पॉइंट है ना, पॉइंट P जो है वो क्या होगा आपका एस टी, एस का मतलब कितना वन और टी का मतलब एट, ठीक है। If point P P B, point P जो है ये होगा, ठीक है, क्लियर है। Distance will be minimum if point P जो है ये होगा, क्लियर है। अब यहां पे बात करें तो पॉइंट हो गया, डिस्टेंस मिनिमम हो गई। अब मुझे डिस्टेंस मिनिमम निकालनी भी है, तो डिस्टेंस जो है, distance of P Q, distance of P Q की अगर हम बात कर लें, ऑफ पी क्यू, तो वो क्या है भाई, under root of S minus three का whole square plus T minus seven का होल स्क्वायर। क्लियर है? देखो यहां पे जब आप डिस्टेंस पी क्यू की निकालेंगे तो आपने ये d इज इक्वल टू ये नहीं कर देना है भाई कुछ भी, ठीक है, आप समझ रहे हैं भाई फॉर्मूला क्या है ओरिजिनल जो डिस्टेंस निकालने का, ये तो हमने अपनी सुविधा के अनुसार स्क्वायरिंग बोथ साइड की थी। हमें पी क्यू चाहिए ना, तो पी क्यू के लिए हम क्या करेंगे, हमें क्या करना है पी क्यू के लिए या तो इस फॉर्मूले में रखें या आप इसमें भी रख सकते हो, क्योंकि दोनों वैल्यू आ गई है ना अपने पास, एस और टी की दोनों निकाल ली हमने, तो आप इस फॉर्मूले में जो ओरिजिनल फॉर्मूला था पी क्यू का, जो डिस्टेंस फॉर्मूला होता है उसमें रख दें, तो रखो। तो यहाँ पे मैंने ये इसलिए रखे हुए थे, अब मैं हटा देता हूं इसको, देखो तो हम रख देते हैं अब इसमें, है ना। यहाँ पे एस की वैल्यू कितनी आई थी भाई अपनी, एस की आई है वन, तो वन माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस टी की वैल्यू कितनी आई एट माइनस सेवन का होल स्क्वायर, तो यहां से कितना आ गया ये दो आया और दो चार आ जाएगा यहां से, और यहां पे एक आ जाएगा, अंडर रूट इस पे लग रहा है, तो कितनी आ गई रूट फाइव, तो डिस्टेंस कितनी आ गई वो रूट फाइव, यानी कि रूट फाइव की डिस्टेंस वो डिस्टेंस है जो बिल्कुल नजदीक है, जहां से जो सोल्जर है वो शूट करेगा तो वो बिल्कुल निशाने पे लगेगा, है ना, और helicopter गिर जाएगा। क्लियर है? ये था आपका क्वेश्चन नंबर 34। देखो मैं इसको मिटा देता हूं, कभी आप समझे कि ये एक्स्ट्रा चीज कहां से आ गई, आप उसके बाद आपने ये नोट डाउन कर लेना है स्टूडेंट्स। और अगर आपको क्वेश्चन समझ आ रहे हैं तो प्लीज आप हमारी मेहनत को देख के चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thanks for watching my videos.